Hello everyone, this is Prosenjit Das and welcome you all to my YouTube channel and Facebook page as well. Page देखकर आपको मालूम हो गया आज का पोएम बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, आज का डिस्कशन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये क्लास टेन CBSE और SEBA का one of the very very much most humorous poems in English literature, The Tale of Custard The Dragon. इस पोएम को जानने से पहले, इसको कैरेक्टर को जानने से पहले हम जानते हैं ये है क्या। इसे एक बैलेड कहते हैं। बैलेड क्या होता है? जैसे हम हिंदी में, हमारी भाषा में हम इसको लोकगीत कहते हैं। ये ओरिजिनेट हुआ है, originally this type of forms started in fourteen century in Europe. और ये एक स्टोरी टेलिंग पोएम होता है, ये इसमें स्टोरी कहा जाता है, ये म्यूज़िक होता है इसमें, ये म्यूजिकल लिरिकल बैलेड होता है। तो बैलेड कई प्रकार के होता है, इसका डिटेल्स में और एक और एक वीडियो बनाकर बैलेड के बारे में बताऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। जब हम बैलेड लिखते हैं तो कुछ चीज़ों का ध्यान देना होता है, उसमें मीटर का ध्यान देना होता है। और हम जो ज़रूरी नहीं कि एक फ़िक्स मीटर हो, लेकिन जो मीटर उसमें आए उसी का हम लोग लगातार यूज़ करते हैं। और ये A B C B rhyming scheme में होता है, A B C B rhyming scheme में। और ये भी ज़रूरी नहीं कि ये एक स्टोरी टेलिंग ही पोएम हो, और ज़रूरी नहीं कि ये म्यूज़िकल ही हो, इसके कई प्रकार होते हैं। तो इसको हम आगे समझते हैं कि ये बैलेड क्या है। दूसरे एक वीडियो बनाना पड़ेगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का पोएम बिना समय बर्बाद करते हुए। पहले कैरेक्टर्स को जानते हैं। यहाँ पर इस पोएम में कुछ कैरेक्टर्स हैं। वो कैरेक्टर्स हो गए एक लड़की जो हम कहते हैं द मेन कैरेक्टर प्रोटागनिस्ट। उसके बाद आ गया हमारे आ, बाकी कैरेक्टर्स जैसे कि इंक, ब्लिंक। ये इंक ब्लिंक होते कौन है, कौन है, क्या है, इस पोएम में इनका ज़रूरी क्या है। तो एक ब्लैक कलर का किटन है जिसका नाम इंक है, एक ग्रे कलर का माउस है जिनका नाम ब्लिंक है, और एक येलो डॉग है जिनका नाम है मास्टर्ड, और एक ड्रैगन जिसका नाम है कास्टर्ड, और बलिंडा जो है इसका मेन कैरेक्टर। तो ये नाम को याद रखना स्टूडेंट्स, ताकि ये आगे जाकर जो एक्सप्लेनेशन में करा काम आएगा। इस पोएम, ये पोएम बड़ा फनी है। इस पोएम में क्या होता है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि we are not that what we say but that what we do. So a man is not he what he says but he what what he does. Exactly हम कर्मों से पहचाने जाते हैं। यहाँ पर इतना ये कविता इतना ह्यूमरस है कि आप पढ़ते वक्त सुनते वक्त इसको सुनकर लोटपोट तो नहीं हो जाएंगे, लेकिन एक हंसी मुंह में रहेगी, एक स्माइल नॉर्मल आपके लगातार इस पोएम में रहेगी। शुरुआत से लेकर अंत तक कुछ लोग हमेशा अपने मुंह में वाहवाही करते रहते हैं, अपना मुंह मियाँ मिठू जो कहते हैं। इसी प्रकार की कुछ कविता है। जो ये लड़की है बलिंडा, वो एक घर में रहती है वो कुछ अपने पेट्स के साथ। तो पेट मतलब पालतू जानवर, जिसमें ड्रैगन को पेट बताती है वो। तो ये एक प्रकार का एक लिरिक लिटरेरी डिवाइस है जो मैं आगे जाके बताऊंगा। तो इसमें होता क्या है, ये हमेशा सब मिलकर कास्टर्ड को यानी ड्रैगन को चिढ़ाते हैं कि वो डरपोक है, डरपोक है, डरपोक, और अपने अपने आप तारीफ़ करते रहते हैं, हम ये हैं, हम वो हैं, हम ये हैं, हमारी अपनी तारीफ़ करते रहते हैं। तो अपने आप को साहसी कहते हैं, कोई ये कहता है अपने आप को, कोई वो कहता है। तो इस साहसी, साहस का असली पहचान तब होता है जब इस कहानी में एंटर होता है एक पायरेट। तो चलिए बिना किसी टाइम को बर्बाद करते हुए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं सबसे पहले कवि, इस पोएट के बारे में। इनका नाम हो गया फ्रेडरिक ऑगडेन नैश, जो 1902 पे जन्म हुआ था, 1971 में वो निधन हो गया उनका। एक अमेरिकन पोएट थे, famous for his light verse and he was known also for the producer of the humorous poetry. ज़्यादातर वो ह्यूमरस पोएट्री, जो ह्यूमरस यानी मजाकिया जो होते हैं, इस प्रकार की कविता वो लिखते थे। उनको एक, आ, सारा जोसेफ हेल अवार्ड से नवाजा गया सन 1964 में, यानी 1964 में। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट स्टैंजा में। फर्स्ट स्टैंजा में क्या है? Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse and a little yellow dog and a little red wagon and Rallio Trollio little pet dragon. Now से पहले राइमिंग स्कीम देखते हैं। House, mouse, wagon, dragon, A B A A B B rhyming scheme. इस पोएम में हमने A A B B rhyming scheme का हम देख रहे हैं और यहाँ पर लिखा है। इस प्रकार के पोएम्स को हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आ, इसको क्वाट्रेन कहते हैं, जो चार पंक्तियों का एक स्टेंजा बनता है उसको हम लोग कहते हैं क्वाट्रेन। सो इसका डिटेल्स और आगे, आगे वीडियोस में आपको मिल जाएगा। तो इस पॉइंट, इस स्टेंजा में कहता क्या है उससे पहले हम देख लेते हैं इसमें लिटरेरी डिवाइस क्या है। लिटरेरी डिवाइस यहाँ पर A A B B rhyming scheme है, जैसे आप देखा है। रिपीटेशन है, रिपीटेशन एक लिटरेरी डिवाइस है जिसका मतलब है एक शब्द का पुनरावृत्ति होना, बार बार प्रयोग करना। That's called little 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 little, bar bar repeat हो रहा है। ऑक्सीमोरॉन है, ऑक्सीमोरॉन हो गया use of the two words with the opposite meaning, pet and dragon. देखो पैट हो गया पालतू और ड्रैगन इम्पॉसिबल not पालतू, ये दोनों अपोजिट शब्दों को एक साथ यूज करना, जो अपोजिट वर्डों को एक साथ यूज करना को ऑक्सीमोरॉन कहते हैं, oxymoron in literary device. Anaphora भी यहाँ पर है। Anaphora is the repeated use of a word at the start of two consecutive line. जब दोनों पंक्तियाँ कविता के शुरू एक ही शब्द से शुरू हो रहा है, एक ही फ्रेज से शुरू हो रहा है, तब उसको हम लोग एनाफोरा कहेंगे। N a little, N a ralio, इस प्रकार के देखिए, अ, एंड एंड से शुरू हो रहा है, and a and a, that means इसको कहते हैं एनाफोरा। ये कविताओं में जो की जाती है। रिफ्रेन बहुत ज़रूरी बात है। रिफ्रेन क्या होता है? रिफ्रेन एक ऐसा लिटरेरी डिवाइस है जहां पर repetition of a sentence again and again. जब एक पर्टिकुलर वाक्य, एक पंक्ति, जब हम कविता के पुनः उसका प्रयोग करते हैं बार बार, शब्दों को प्रयोग करना बार बार, उसको हम रिपीटेशन कहते हैं, और जो पूरे पंक्ति को रिपीट करना उसको रिफ्रेन कहते हैं।
और लास्ट में है पोएटिक लाइसेंस। बहुत सुंदर चीज़ है कि पोएटिक लाइसेंस होता क्या है। पोएटिक लाइसेंस मतलब पोएटिक लिबर्टी। कवि जब कविता लिखते हैं, चाहे कहते हैं ना एक लाइन, जहाँ ना पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, अर्थात कवियों को लाइसेंस होता है कि वो रिदमिक, रिदम को मिलाने के लिए वो स्पेलिंग चेंज कर सकते हैं, सेंटेंस पैटर्न चेंज कर सकते हैं, इंटरोगेटिव को असर्टिव करना से असर्टिव को इंटरोगेटिव कर सकते हैं, बिना ऑक्सिलरी का क्वेश्चन बना सकते हैं। ये कई प्रकार के लिबर्टी इनके पास होता है। तो जो रियली है इसको राइमिंग, राइमिंग मिलाने के लिए रैलियो एंड ट्रूलियो, रियली ट्रूली, इसको इन्होंने इस प्रकार का चेंज किया। एक, अ, यहाँ पर आगे आपको मिलेगा एक, अ, बलिंडा है, उसके साथ राइमिंग मिलाने के लिए विंडो के जगह में एक पोएट ने विंडा यूज़ किया है राइमिंग मिक्स मिलाने के लिए। तो इसे कहते हैं पोएटिक लाइसेंस और पोएटिक लिबर्टी। तो पहले स्टेंजा में हमने क्या देखा, पहले स्टेंजा में कैरेक्टर्स का आइडेंटिफिकेशन बताया कि एक लड़की रहती है जिसका नाम है Belinda, she lives in a white house, छोटा सा घर है, कैबिन है, उसके साथ एक ब्लैक कलर का किटन है, ग्रे कलर का माउस है, येलो कलर का डॉग है और एक वैगन है। वैगन जैसे रेलवे का, अ, डब्बा होता है ना, उसे एक वैगन है। और वहाँ पर रैली और ट्रूली, और ट्रूली विश्वास करो मेरे पास एक पेट ड्रैगन है। पेट ड्रैगन, पेट मतलब पालतू जानवर, तो वो ड्रैगन और पेट उसी से मालूम पड़ता है कि चलो ये मजाक क्या है। अभी देखो इंट्रोडक्शन दिया, आगे देखो क्या है। The name of the little black kitten was Ink, and the little grey mouse she called him Blink, and the little yellow dog was sharp as mustard, but the dragon was coward and she called him Custard. बताया कि जो छोटा लिटिल, अ, अ, ब्लैक किटन है उसका नाम है इंक, लिटिल ग्रे माउस जो है उसका नाम है ब्लिंक, येलो डॉग जो है उसका नाम है मास्टर्ड, और जो ड्रैगन है थोड़ा कावर्ड है और उसका नाम उसने रखा इसीलिए कास्टर्ड है। Custard, mustard, yellow coloured flower जो होता है ना, सरसों जो कहते हैं हम लोग, और कावर्ड यानी वीकलिंग, डरपोक। तो इस स्टेंजा में देखते हैं लिटरेरी डिवाइस क्या क्या यूज किया गया है। सबसे पहले राइमिंग स्कीम दो तीन देने के बाद मैं राइमिंग स्कीम देना छोड़ दूँगा, आप लोगों को ढूंढ के निकालना है। इंक ब्लिंक मास्टर कास्टर्ड, तो A A B B rhyming scheme है। यहाँ पर सिमिली का प्रयोग किया गया है। सिमिली, सिमिली समझने के लिए आ, सिमिली क्या है, एक रेटोरिकल डिवाइस है जहां पर दो व्यक्ति, दो वस्तु, दो स्थान, दो भावनाओं, जो जानवर के बीच में जब समानता लाई जाती है। एग्जाम्पल आपके सामने देखिए, he is as strong as a king. यहां पर क्या हुआ, ही और किंग के बीच में समानता लाया गया। कौन सी समानता यहां पर? स्ट्रांग, स्ट्रेंथ के ऊपर। कौन सा वर्ड है जो हमें बता रहा है कि दोनों के बीच में सिमिलरिटी लाने की कोशिश की जा रही है? एज, जो लाल रंग से लिखा गया। नीचे सेंटेंस में अनुष्का शेट्टी, अनुष्का शेट्टी वो बाहुबली वाली, Anushka Shetty is like a beautiful princess.
That means यहाँ पर सिमिलरिटी और कंपैरिजन किसके बीच में हो रहा है? अनुष्का और प्रिंसेस के बीच में। That means ये दो के बीच में सिमिलरिटी लाया with the help of like. इसको कहते हैं सिमिली। नीचे है मेटाफोर यानी अप्लाइड सिमिली। जब हम दोनों चीज़ों को, सेम चीज़ों को सिमिलरिटी लाएँगे लेकिन without the help of as and like, that is called metaphor. He is a strong king, यहाँ पर भी फिर ही और किंग का तुलना किया जा रहा है, अनुष्का और प्रिंसेस के, ब्यूटीफुल प्रिंसेस का तुलना की जा रहा है। तो इसमें, अ, जब तुलना करेंगे हम लाइक और एस का प्रयोग नहीं करेंगे, तो that's called metaphor. Come back to the, uh, remaining literary device, alliteration है। एलिट्रेशन यानी कविता के काव्यांश में, एक काव्य के, अ, कविता के पंक्ति में अगर कोई एक वर्ण का बार-बार प्रयोग और शब्द उसी वर्ण से शुरू हो रहा है। Coward and she called him custard. Beginning of the word, consecutive words or many, many words in the line starts with the same letter. C, C, C. Coward and she called him custard. C, C, C का पुनरावृत्ति होना, शुरुआत होना, that's called alliteration. Anaphora मैं ऑलरेडी रिपीट कर चुका, बता चुका हूँ एनाफोरा क्या होता है। उसके बाद है रिपीटेशन, वो भी सेम है, लिटिल वर्ड का बार-बार पुनः प्रयोग किया गया है। एनाफोरा यानी एक ही शब्द से, एक ही फ्रेज से when two consecutive lines of the poem starts. आगे बढ़ते हैं आ, सिमिली के साथ, स्टेंजा थ्री पे हम बढ़ते हैं। Simile, I hope you have understood, simile बहुत जरूरी चीज है। स्टेंजा थ्री में Custard the dragon had a big sharp teeth and spikes on top on of him and scales underneath, and mouth like a fireplace, a chimney like a chimney for a nose, and rally your truly your daggers on his toes. यहाँ पर अगर गौर से देखा जाए, मैं तीनों पंक्तियों को क्या किया, मैंने रिदम में पढ़ने की कोशिश की। इसी को कहते हैं मीटर। अगर मैं यहाँ पर दो चार एक्स्ट्रा शब्द डाल देता तो शायद वो ताल वो लय नहीं मिलता। ताल लय मिलाना ही तो वो मीटर का काम है, that's called metre. यहाँ पे आयम्ब का प्रयोग किया गया है, इस पोएम में आयम्ब का प्रयोग किया गया है। कभी-कभी, अ, ज़रूरी नहीं कि एक पर्टिकुलर पोएम में हम पेंटामीटर या फिर टेट्रामीटर क्वार्टर में वही यूज़ करें, इसमें मिक्स भी हो सकता है। ये एक, अ, ट्रेडिशनल, अ, स्टाइल ऑफ राइटिंग है जो जिसमें फोक सॉन्ग्स जो बो-, बो-, बोलते हैं ना, उसी टाइप का कविता है, तो हम चेंज भी कर सकते हैं। ज़रा मीनिंग देख लेते हैं। अ, स्पाइक्स यानी जो थिन पॉइंटेड सरफेस है, जो ड्रैगन का एक पिक्चर देखा उसके पीठ में जो, अ, तीखे तीखे तलवार की तरह है ना, वो scales, thin bony plates protecting the skin of fish and मछली के चमड़ा देखा, उसमें देखो, अ, धार धार उसका च-, च-, कवर होता है एक, उसको हम लोग छील कर फिर मछली को काटते हैं। फिर अंडरनीथ तो नीचे, सिचुएटेड डायरेक्टली बिलो नीचे, फायर प्लेस मतलब चिमनी जो चूल्हा होता है चूल्हा, एंड आउटडोर स्ट्रक्चर जहाँ पे हम लोग बाहर, अ, तंदूर बोलते हैं ना, तंदूर की तरह। और डैगर तो मालूम है, एक नाइफ है। तो इनके, इसके शरीर को डिस्क्राइब किया गया है। This stanza describes the dragon. ये क्वेश्चन एक दो मार्क का आता है, आप जरा गौर से देखें। Describe the dragon. Dragon had a big sharp teeth, spikes on the top of his, top of him, scales underneath, and he had a mouth, his mouth was like a fireplace. ये हो गया एक सिमिली। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें लिटरेरी डिवाइस है same, A B A B, simile, dragon, refrain, metaphor same है। Chimney for a nose, that means nose और चिमनी को तुलना किया गया है। उसके नोज चिमनी की तरह, जैसे आग चूल्हा का चिमनी नहीं होता, आग निकलता है, धुआँ निकलता है, कार्टून में देखा ही होगा, तो इसके साथ तुलना किया गया है। बाकी रेफरेंस सिमिली आपको ढूंढ के निकालना है, मैंने तो पेज वैसे दे ही दिया है। Moving forward, stanza number 4। Stanza number 4 में क्या कहता है, Belinda was as brave as a barrel full of bears and Ink and Blink chase a lion down the stairs. Master was as brave as a tiger in a rage, but Custard cried for a nice safe cage. देखिए इसमें भी ट्यून आ रहा है। यहां पर क्या डिस्क्राइब कर रहा है, इनके साहस को, वीरता को एक्सप्लेन किया जा रहा है। कहते हैं Belinda was so much brave that she was as barrel full of bears. मानो के जैसे कि, अ, she was very much brave, इतना साहस है उसका कि वो, अ, जैसे बेयर्स होता है, एक बैरल फुल ऑफ बेयर्स उसके सामने हो तो भी इतना खतरनाक वो है कि, अ, like she is very much ferocious. Her poem, her characters को एक्सप्लेन करते हुए the Belinda was a brave group of bears, कई बेयर्स एक साथ अगर आ जाए, जितना खतरनाक है, इतना खतरनाक कौन है, Belinda. And Ink and Blink were brave that they could even hunt lion. बोलते हैं इंक और ब्लिंक इतना खतरनाक है कि शेर को भी शिकार कर दे, शेर को भी भगा दे। ना Mustard was as brave as tiger in rage. जब टाइगर गुस्से में होता है, जितना गुस्सा में वो टाइगर खतरनाक होता है, उतना खतरनाक तो, अ, मास्टर्ड है, वो कुत्ता है। That means just imagine करो, एक एक लाइन को समझने की कोशिश करो। बलिंडा मानो कि बहुत सारे भालू एक साथ आ गया, इतना खतरनाक वो है। और इंक और ब्लिंक तो क्या मालूम है, लायन को भगा देते हैं, नीचे सीढ़ियों की तरफ भाग जाता है उसको देखकर, मतलब लायन भाग जाता है। उसके बाद मास्टर्ड इतना खतरनाक है जितना कि मानो एक टाइगर जब, अ, गुस्से में होता है। लेकिन कास्टर्ड डरपोक हमेशा एक वो अपना सेफ केज मांगता रहता है, हमेशा केज चाहिए, केज चाहिए, सेफ्टी चाहिए, सेफ्टी चाहिए, बस ऐसा करता रहता है। Now moving forward, stanza number 5। Stanza number 5 में Belinda tickled him, she tickled him unmerciful, Ink Blink Mustard they rudely called him Percival. They all sat laughing in the red little red wagon at the Ralio Trulio cowardly dragon. Now in इस पंक्ति में, इन स्टेंजा में, इस क्वाट्रेन में टिकल का मतलब है स्ट्रोक या फिर, अ, किसी चीज़ से उसको छेड़ना, मतलब बार बार तो उसको तंग करना, ए डरपोक, ए हे हे, वो प्रकार का जो हम करते हैं ना क्लास में, ए मोटू, ए पतलू, ए वो जो करते रहते हैं जो भी है। आजकल तो ये फिजिकल इस, इस प्रकार का एब्यूसिव कुछ बोलना तो बहुत गलत है, ऐसे भी कभी नहीं बोलना चाहिए। We should not say like जो जैसा है भगवान ने उनको बनाया है। चलो, अनमर्सीफुल मतलब क्रुएली, एकदम मतलब एकदम कैसा आदमी है, थोड़ा भी मर्सी नहीं है, थोड़ा भी प्यार नहीं है, वो बोलते हैं ना something like that. Percival, Percival मतलब a knight in King Arthur's court. King Arthur, अभी पूरी कहानी बताऊं तो काफ़ी समय लगेगा। किंग आर्थर के कोर्ट में जिस प्रकार एक नाइट है, नाइट मतलब वीर योद्धा, कार्टून कुटून में या फिर रोमन सिविलाइजेशन के वहाँ पर देखो, कोलोजियम पे दो लोग घोड़े पे चढ़कर लंबा सा डंडा लेकर एक दूसरे से जो लड़ते हैं उसको नाइट कहते हैं। तो खतरनाक वॉरियर मान लो। तो यहाँ पर जो मास्टर्ड है, इंक है और ब्लिंक है, वो लोग पॉसिबल है, मतलब नाइट है, as dangerous as knight, protector, खतरनाक। और जो ड्रैगन है वो कौन है बेचारा, अनमर्सीफुली उसको टीज किया जाता है कि ए डरपोक, हम्म, डरपोक ऑल the time. लेकिन कौन डरपोक है, क्या डरपोक है, आगे ये निकलेगा। तो लिटरेरी डिवाइसेस इसमें सारा कुछ है, आपको ढूंढ के निकालना है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए कि कमेंट कीजिए कि इसमें सिमिली है, राइमिंग स्कीम क्या है इसमें और एसोनेंस क्या है इसमें। आगे स्टेंजा नंबर फाइव, स्टेंजा नंबर फाइव का भी आपको सेम लिटरेरी डिवाइसेस में आपको ढूंढ के निकालना है। रिफ्रेन है, राइमिंग स्कीम है, रिपीटेशन है। और यहाँ पर दो चीज़ें हैं जो मैं एक्सप्लेन करूँगा अभी। एक हो गया एल्यूजन। एल्यूजन मतलब रेफरेंस टू एनी पर्सन और प्लेस, किसी यानी किसी और चीज़ को मैं क्रिएट करके इस पोएम में प्रेजेंट कर रहा हूँ, एक एल्यूजन क्रिएट किया जा रहा है इसमें। जैसे पर्सिबल, पर्सिबल के बारे में यहाँ पर कोई कनेक्शन ही नहीं इस पोएम में, फिर भी हम उसको यूज़ कर रहे हैं, एक नाइट का यूज़ कर रहे हैं, जबकि नाइट के बारे में उसके साथ कुछ कैरेक्टर के साथ कनेक्शन नहीं है, जस्ट एक्सप्लेनेशन करने के लिए पर्सिबल का एक यूज़ किया गया। That's called allusion. Created a character और plot is created to to match the like maybe rhyming scheme और maybe the story of the poem. Personification क्या है? मानवीकरण है, अर्थात जब किसी नॉन ह्यूमन ऑब्जेक्ट को, नॉन ह्यूमन ऑब्जेक्ट को, जैसे जानवर हो, चीज़ हो, कोई स्थान हो, आदमी हो, भावना हो, भाववाचक संज्ञा हो, को हम ह्यूमन क्वालिटी देते हैं, ह्यूमन नाम देते हैं, उसको हम कहेंगे पर्सोनिफिकेशन। यहाँ पर इंक, ब्लिंक और मास्टर्ड को पर्सिबल यानी नाइट बताया गया है, that means personify किया गया है, मानवीकरण किया गया है, मानवीय गुण से उनको आ, आ, बताया गया है, that's called personification. बहुत सारे ब्यूटीफुल चीज़ें हैं पर्सोनिफिकेशन में। सा the night, the darkness is embracing the sun, अंधेरे, अंधेरे ने और अंधेरा सूरज को गले लगा रहा है, तो गले लगाने का काम तो ह्यूमन एक्टिविटी है, अभी लगा कौन रहा है? अंधेरा। क्या ऐसा हो सकता है? नहीं, लेकिन हमने उसको मानवीय गुण को उस अंधेरे को दे दिया, that's called personification, मानवीकरण। Stanza number six, स्टेंजा नंबर सिक्स में क्या है? Belinda giggled till she shook the house and Blink said Wick, which is giggling for a mouse. Ink and Master rudely asked him age, when Custard cried for a nice safe cage. यहाँ पर क्या हुआ, पहले शब्दों को समझते हैं। गिगल्ड माने टू लाफ, विक चूहे लोग, अ, आवाज करते हैं ना चिक चिक करके, that's called Wick. वो जो एक ओनामेटोपिया कहते हैं इसको, हम आगे रिटोरिकल डिवाइस समझेंगे। ओनामेटोपिया मतलब, अ, जब any English word is created, any word is created in English with the sound of an object. जब किसी ऑब्जेक्ट से दरवाजे पे मारने की आवाज़ को नॉक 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 कहते हैं। जो ये knock K N O C K word is created in English with the hitting of an object, तो that's called onomatopoeia, onomatopoeia in English. So यहाँ पे गिगल मतलब, अ, हंसना, हँसी उड़ाना, वो जो बच्चे खिच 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 करके हँसते हैं उस प्रकार के हँसी को गिगल कहते हैं। तो इस मीनिंग को समझने से पहले हम पहले लिटरेरी डिवाइस को देखते हैं यहाँ पर क्या क्या है। यहाँ पर राइमिंग स्कीम है, आपको ढूंढना है ओनामेटोपिया, जो कभी एनी इंग्लिश वर्ड और word is used in English that is created from the hitting of an object और maybe sound of an object, तो उसको ओनामेटोपिया कहते हैं। रिपीटेशन क्या है आपको ढूंढना है। और स्टेंजा में जो छठे स्टेंजा में है, बलिंडा इतना जोर से, इतनी जोर से हंसती है कि जैसे घर को हिला दिया हो। एंड जो चूहा है वो अपनी आवाज़ में हंस रहा है, और इंक और मास्टर जो है रूडली, ए ए डरपोक, ए तेरा नाम क्या है, समथिंग लाइक that, custard को बार बार चिढ़ा रहा है। और कास्टर्ड एक ही चीज़ है, बार बार cried for a nice safe cage. जो ताकतवर है ना, जो हिम्मत वाला है, वो अपने पावर को डेमोन्स्ट्रेट नहीं करते। जो कमज़ोर है ना, वही बार बार लड़ने के लिए, वही देखते नहीं, मरता नहीं, समथिंग लाइक that <laughs> आ जाता है। Stanza seven. Suddenly, suddenly, they heard a nasty sound, and the master growled, and they all looked down. Mutch cried Ink, and oh cried Belinda, for there was a pirate climbing in the window. Window को window, ये राइमिंग स्कीम मिलाने के लिए, that's called poetic license. Beautiful. अचानक जब अपने अपने सुर में ये अपने अपने साहस को प्रेजेंट कर रहे थे, अपने वीरता को प्रमाण कर रहे थे, they are saying कि मैं, हम लोग शेर को भगा देते हैं, लायन को ऐसे कर देते हैं, सब अपने आप को हीरो बता रहे थे। और किसको चिढ़ा रहे थे? बार बार कास्टर्ड को। कास्टर्ड मतलब कौन? उस ड्रैगन को। उसी समय अचानक विंडो से एक तोड़कर क्लाइंबिंग, क्लाइंब करके एक पायरेट आया। फोटो में देख सकते हो कितना सुंदर पायरेट खड़ा है एक टांग में। पायरेट आया तो जैसे आया नेस्टी साउंड, ढांग करके आवाज आई। आवाज आते ही सबसे पहले मास्टर भागा वहाँ से।
और म्यूच क्राइड इंक, इंक वहाँ से ऐसे भागा जैसे म्याऊं करके भागते ना, वैसे भाग गए। और ओह सेड बलिंडा, that means एक आवाज से सारे जो खतरनाक लोग थे उस घर में, डेंजरस लोग, सारे एक छोटी सी आवाज में डर गए। और क्यों डर गए? क्योंकि वहाँ पर आया एक पायरेट। अभी से मजा आना शुरू होगा पोएम का। राइमिंग स्कीम यहाँ पर एसोनेंस है। Assonance, the use of the sound S, the letter S, again suddenly, suddenly. जब कविता में हम बार-बार एक पंक्ति में एक वर्ण को प्रयोग करते हैं उसको एसोनेंस कहते हैं। अगर वो कॉन्सोनेंट हुआ, अगर वो भावेल लेटर हुआ, बार-बार प्रयोग करेंगे उसको हम लोग, अ, एसोनेंस कहेंगे, कॉन्सोनेंस और एसोनेंस। लेकिन अगर कविता के पंक्ति में एक वर्ण शब्द के शुरुआत में बार-बार हो तो उसको एलिट्रेशन कहेंगे। एसोनेंस और कॉन्सोनेंस में लेटर बीच में भी हो सकता है, लास्ट में भी हो सकता है। अभी देखो onomatopoeia, onomatopoeia is the window is written as winda, मतलब <laughs> राइमिंग मिलाने के लिए यहाँ पर जो साउंड के साथ एक वर्ड रखा गया है, ठीक है। नाउ नेस्टी मतलब बहुत ही अनप्लीजेंट ग्रांग करके शब्द होना, ग्रोल्ड यानी बार्क, जोर से बार्क करना, कुत्ता जैसे, अ, होता ना घाव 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 करता है, हम लोग डंडा मारते हैं तो चीख कर भाग जाता है। फिर पायरेट, तो मालूम ही है पायरेट क्या है, लुटेरा, um, the Jack Sparrow, something like that, the Pirates of the Caribbean Sea आपने देखा तो मालूम हो जाएगा। Now stanza number 8, stanza number 8 में describes the pirate. Now pirate को डिस्क्राइब कर रहा है। पायरेट को क्या बताया जा रहा है? Pistol in his left hand, pistol in his right, and he held his teeth in cutlass bright. His beard was black, one leg was wood. It was clear that pirate meant no good. Right, bright, good, wood, ये हो गया राइमिंग स्कीम। पिस्टल मतलब गन एंड कटलस मतलब जो, आ, काटने के लिए, जो सब्जी उब्जी काटने के लिए न, चाकू नहीं होता, दैट्स, उसको कहते हैं कटलस। तो यहाँ पर क्या हुआ, पिस्टल उसके लेफ्ट हैंड में था, पिस्टल उसके राइट हैंड में था, उसके दांत में, दोनों दांत से जैसे मानो, अ, कटलस को, धार तलवार को जैसे उसको ऐसा करके मुँह से रोक कर रखा है। उसके लंबे बेड थे, उसके एक पैर, पैर लो-, अ, लकड़ी का था और वो बड़ा खतरनाक था। Now stanza 9. Stanza 9 says, Belinda pale and she cried, help, help. But Mustard fled with a terrified yelp. Ink trickled down the bottom of the household and the little mouse blinked strategically mouseholed. Now क्या हुआ, जैसे इस सबको देखा, पायरेट को देखा, ये जो खतरनाक साहसी लोग, वीर पुरुष लोग थे, सबसे पहले बलिंडा चीखी, बोली help help, and she was as brave as a, uh, full bear, uh, barrel full of beer.
And the Mustard fled with a terrified yelp. Mustard जो है जोर से करके चीखा और वहाँ से भाग गया। इंक जो है वो tickle down to the bottom of the house, घर के सबसे नीचे वाले घर के छो-, छोटे से छेद में वो जाकर घुस गई। और जो लिटिल माउस है वो ब्लिंक जो है माउस, वो स्ट्रेटेजिकली दिमाग लगाकर किसी माउस होल के यहाँ पर घुस गया, वो भी जाकर चूहा के वहाँ पर जाकर वो भी घुस गया। और ये जो सारे वीर पुरुष थे। नेक्स्ट, आ, स्टेंजा नंबर, इसमें लिटरेरी डिवाइस जो है इसमें आपको ढूंढना है। राइमिंग स्कीम येल्प लिया तो ऑलरेडी है, A B A B A B rhyming scheme है, देख लिया। ट्रांसपोर्ट एपिथेट, ट्रांसपोर्ट एपिथेट यहाँ पे टेरिफाइड येल्प। जब हम किसी, ट्रांसपोर्ट एपिथेट को समझने के लिए हमें थोड़ा सा, आ, दिमाग लगाना होगा कि लिटरेरी डिवाइस में एक ऐसा सिस्टम होता है कि जब हमें बढ़ा चढ़ाकर किसी के, आ, मतलब क्या कहते हैं इसको, आ, डर को बढ़ा चढ़ाकर हमें प्रेजेंट करना होता है, बढ़ा चढ़ाकर। तो व्हेन, अ, नॉन ह्यूमन ऑब्जेक्ट या फिर नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट को हम डायरेक्ट ग्रीट करेंगे या फिर उसको बढ़ा चढ़ाकर कुछ एक्सप्रेस करेंगे तो हम उसको बोलेंगे, आ, ट्रांसफर्ड एपिथेट। एपिथेट का पूरा अलग हमें, अ, जो रेटोरिकल डिवाइस का वीडियो बनाऊंगा उसमें आपको मिल जाएगा। Now moving forward, household तो मालूम है जैसे कि when they saw the pirate everyone strategically hid themselves, somebody cried, somebody shouted, somebody ran into the bottom of the house, and the master जो अपने आप को बहुत साहसी बनता था, they also ran out crying. Crying मतलब नॉट रोना है, making loud noise and of fear, और मे बी कभी गुस्सा से भी बहुत चिल्लाना, जोर से चिल्लाना, it's called cry out. So यहाँ पर आगे क्या होता है, स्टैंजा नंबर 10 में, but up jumped Custard, snorting like an engine, clasped his tail like iron in a dungeon. With a clatter and a clank and a jangling squirm, he went at the pirate like a robin at the worm. Now क्या हुआ, जो सबसे डरपोक था, everyone, uh, humiliated, everyone you know, उसको टिकल किया, मजाक उड़ाया, डरपोक कहा, एज पूछा, डराया, वो डरपोक, वो डरपोक ड्रैगन ने क्या किया, स्नॉटिंग किया। स्नॉटिंग मतलब, uh, make a sudden explosion, something like railway का जो ट्रेन है, ट्रेन पे जो आग निकलता है ना आग से, समथिंग लाइक that, फूस फूस करके इंजन से, समथिंग लाइक that. क्लास्ड यानी fought, dungeon is a underground prison, मतलब माटी के नीचे अगर कोई जेल, जेल बना है लोहे का ग्रिल ग्रिल लगाकर। क्लैटर मतलब, uh, clatter clang, sound of a hard object फॉलिंग ऑफ ईच अदर, अगर लोहा का एक बड़ा सा चेन घसीट कर कहाँ पे ले जा रहे हो, बोले लोहे के ऊपर से लेके जा रहे हो। अगर गजनी मूवी देखी है, गजनी में जब उसको हथौड़े से मारा जाता है लड़की को, तो गुंडा क्या करता है, वो हथौड़ा खींचता है, तो खींचते वक्त जो एक शब्द होता है ना, उसको क्लैटर साउंड कहते हैं। ये ओनोमेटोपिक वर्ड है, क्लैटरिंग साउंड है, ठीक है। So jangling squirm, sound of a hard object falling on each other. एक लोहा, बड़ा सा लोहा किसी लोहे वाले बर्तन में, या फिर बर्तन नीचे गिरा, लोहे के लोहे के ऊपर गिरा, या फिर जो, आ, जेल का जो वो है, आ, क्या कहते हैं, सलाखें हैं, उस पर अगर हथौड़े से लोहे से मारा जाए तो क्या आवाज़ होगा, इस प्रकार के आवाज़। मानो जैसे लोहा, बड़ा सा चेन एक लोहे वाले पीतल या बड़ा सा वस्तु में गिरता है तो जो आवाज़ होती है, that kind of sound came out when the dragon jumped upon the pirate. Pirate jump, dragon ने क्या किया, पायरेट के ऊपर जंप किया, जंप करके ए नेस्टी साउंड निकला, जैसे एक लोहे का लोहे का आपस में टकराने में जो आवाज़ आती है उस प्रकार की आवाज़ आई। And he attack the pirate just like a robin. Robin एक प्रकार का बर्ड है जो, अ, केचुओं को जिस प्रकार वो, अ, मुंह से खा लेता है, निकाल लेता है, उसी को यहाँ पर एक्सप्रेस किया है। तो इमेजिन करो जैसे रॉबिन एक बर्ड फट से केंचुओं को खा लेता है, उसी प्रकार ये भी, अ, क्या नाम था, अ, ड्रैगन ने पायरेट के ऊपर अटैक किया and, uh, you know, uh, attacked him like a worm. So यहाँ पे सिमिली है, आपको ढूंढना है। उसके बाद ओनोमेटोपिया है, आपको ढूंढना है। स-, उसके बाद यहाँ पर होगा आपको इमेजरी, वो आपको ढूंढना है। Stanza number 11. The pirate gaped at Belinda's dragon and gulped some grog and his pocket flagon. He fired two bullets, but they did, didn't hit, and Custard gobbled him every bit. Now पहले गैप्ड क्या है, वर्ड मीनिंग को समझते हैं। Stared with mouth wide open, किसी को देखना मुंह खुला करके, जैसे कार्टून नहीं देखते आ करके देखते हैं, उस प्रकार। गल्प्ड मतलब स्वालो, निगल लेना। ग्रॉग मतलब कुछ ड्रिंक, एक प्रकार का नशीली पदार्थ है, दारू जैसे देसी, देसी दारू जो होता है उसको ग्रॉग कहते हैं। उसके बाद, अ, जो बुक के वर्ड मीनिंग्स पर आपको मिल जाएगा ये वाला। फ्लैगन जो है, a container made of silver in which drink is stored, drink को स्टोर किया जाता है, एक कंटेनर है। अनगोबल्ड इज स्वॉलोड हरिडली, फट से निकल दिया। तो pirate got so shocked in the dragon's reaction that he opened his mouth wide with shock. Dragon को देख के पायरेट का मुंह आ खुल गया। To gather some strength he drank some alcohol. अपने ताकत को बढ़ाने के लिए, डर को भगाने के लिए पायरेट ने कुछ दारू पिए।
अपने एक पॉकेट से कंटेनर से निकालने के बाद एंड गैदरिंग सम करेज, थोड़ा साहस लिया, एंड फायर टू बुलेट्स, दो गोलियाँ चलाई, ढाई ढाई, दोनों हाथ में बंदूक थे, लेकिन एक भी गोली कस्टर्ड को लगी नहीं। और Custard the Dragon ate every bit of the firing, uh, every bit of this fierce looking pirate. Pirate जो खतरनाक दिख रहा था उसको पूरा पूरा समेत उसने निगल लिया। इस इलेवन स्टेंजा में आपको राइमिंग स्कीम है, I want you to find it out. Imagery, alliteration is there and rhyming scheme you have to find out. Do comment in the comment box so that I can answer it. उसके बाद stanza number 12. Belinda embraced him, Master tickled him. No one mourned for his pirate victim. Link, Ink and Blink in glee did gyrate around the dragon that ate the pirate. Now what happened? Those who were the brave souls and the khatarnak people, they those who hid themselves while the real danger came, they all hid and, uh, fled away from there. And after the dragon had eaten him up, killed him, then all they came and he, Belinda embraced the, uh, this one, him. And master, master जो कुत्ता है वो चाटने लगा उसको. And no one mourned about the pirate's victim. Nobody talk about the pirate, uh, in, in his pirate victim. And Ink और Blink क्या क्या ग्ली में, खुशी में, जिस प्रकार बच्चे हाथ पकड़ के माँ बाबा के दोनों के चक्कर में ये खेलते हैं ना, वो जायरेट करना, ग्ली, अ, चक्कर मारना चारों ओर, वो खुशी में, डिलाइट में, ग्ली मतलब खुशी में, जायरेट मतलब डांस, आसपास घूम फिरा के अगर बच-, माँ बाप बच्चों को आकर अचानक चॉकलेट या बिस्किट या कुछ नया कपड़े का पैसा या मोबाइल कुछ देता है तो बच्चे खुश होकर नाचते हैं ना, वो, वो प्रकार के जायरेट करने लगा इंक और ब्लिंक। ये घटना घटी स्टेंजा नंबर 12 में। जस्ट उसके साथ फिर क्या हो गया, राइमिंग स्कीम आप ही को ढूंढना है, एलिट्रेशन आपको ढूंढना है, एसोनेंस आपको ढूंढना है इस स्टेंजा में। So in gratitude, to sh-, uh, showing their gratitude towards the dragon, they all danced and like somebody embraced him, a dog as usual, uh, you know, uh, tickled him, उसको चाटना, licked him, sorry, uh, चाटना शुरू कर दिया। उसके बाद स्टेंजा नंबर 13 में ये जस्ट अभी हुआ कि वापस, but presently up spoke little dog Mustard, I would have been twice as brave if I had been flustered. And up spoke Ink and up spoke Blink, we had, we would have been thri-, three times as brave, we think. And Custard said, I quite agree that everybody is braver than me. Grammatically braver than I होना चाहिए, यहाँ पे मी लगाया ताकि एग्री और मी का राइमिंग स्कीम बने। यहाँ पे राइमिंग स्कीम थोड़ा सा बदल रहा है, ए ए बी बी, उसके बाद है सी सी, इसका मतलब हो गया A A B B C C. ये सारा पता है क्या है, जो दो राइमिंग एक साथ आता है उसको हम लोग कहते हैं, अ, कपलेट।
इसको कहते हैं कॉपलेट। अगर कॉपलेट नहीं समझ में आया तो प्रीवियस वीडियो देखिए, वहां पर उसका सारा डिटेल्स कहता है। राइमिंग कॉपलेट कहते हैं, यानी दो पंक्तियां अगर लगातार राइमिंग करें तो उसको हम लोग राइमिंग कॉपलेट कहते हैं। सारा का सारा तो राइमिंग कॉपलेट नहीं है। Now in stanza number 13 what happens, uh, after they thanked and showed their love towards dragon, suddenly they changed their mind and again वापस वो अपने मूड पे आ गए और अपनी तारीफ करना शुरू कर दिए। They were reminded of how they, uh, you know used to make fun of the you know that, uh, क्या नाम था, ड्रैगन का जैसे मजाक उड़ाते थे, उसको रिमाइंड करना शुरू कर दिया। And they all were praising him, so that once the dog say that it was just because of some confusion that he was not able to do anything, otherwise he would have been twice as brave as the Custard. जितना कास्टर्ड खतरनाक है ना, उससे भी खतरनाक मैं होता अगर मैं एक्चुअली समझ ही नहीं पाया क्या हुआ। That, <laughs> that he said. Both Ink and Blink said that they would have been 3 times braver than the Custard. बोलते हैं हम तो 3 गुना ज़्यादा और खतरनाक हो जाते थे अगर हम लोग को ये कुछ समझ में ना आता। Then to this dragon said, yes, you all are right, you all are brave, only I am the coward and I, I need the safety. You all are brave. I know you would have been 3 times and 4 times and 5 times braver and more dangerous than I am. ये कास्टर्ड ने कहा, who is originally brave. Last stanza, let us wind up. Here comes Belinda still lives in the little white house with her little black kitten and her little grey mouse and her little yellow dog and her little red dragon. And Ralio Trulio, little pet dragon. Belinda, uh, is as brave as a barrel full of bears, and Ink and Blink chase a lion down the stairs. Master is as brave as a tiger in rage, and a Custard keeps crying for a nice safe cage. ये चार, आ, दोनों एक साथ जोड़कर दोनों ये रिपीटेड किया गया है। बिगिनिंग टू स्टेंजास को वापस यहाँ पर रिपीट किया गया है। Exactly the same what is written. कहानी को एग्जैजरेट समझाने के लिए एग्जैक्टली ब्यूटीफुल इसको, आ, वापस पूरा का पूरा स्टेंजा को रिपीट किया गया। इसका कारण क्या है? वही ह्यूमर जहाँ से शुरू हुआ था वही ह्यूमर में ख़त्म हुआ। जो लोग अपने मुंह से मियाँ मिट्ठू है ना, अपने मुंह में तारीफ़ करते हैं, वो अपने मुंह में तारीफ़ करते रहते हैं, चाहे उनको जितना भी समझाओ वो जैसे के तैसे रहेंगे। Even they if they are caught in the real time of danger, when they had to face the, uh, you know danger, when they have to brave away the danger, they don't, they run away. And they again talk about. That means the people have the habit of talking about others. They are like this. आप कुछ भी करो, you cannot Make everyone happy. Everything you do, anything you do, there will be someone who is not happy with your work. So they will talk. So forget about these people. Just think about that, those people who praise you, who love you, who think about, who respect you, and go on with your work. Exactly same. Belinda, Custard, Mustard, Ink, not Custard, Ink, Blink, everyone said, acted, pretended as if they are very much brave. But when the real danger came, all they ran away. And again, when they were saved by the person, by the dragon whom they, you know, tickled, whom they, you know, humiliated, whom they said and told that he was uh, coward, rather he was helped by them. They came, or they, they were helped by him. They came and again started praising themselves that they would have been twice on thrice danger than more dangerous than the Custard. So that shows how shameful people these are. Ki while the danger came, they run away and now they again praise themselves. इसमें लिटरेरी डिवाइस है refrain, repetition of the sentence again and again, Relio Trulio का, और repetition is complete two stanza from the first has been have been used again. So here I have we have come to an end of this explanation. I hope you people have understood and liked the poem. बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी से ख़त्म किया। If you have any question, please do comment so that I can re-explain or send uh, make another video. It's already 37 or 38 minutes video. I have made it short. So I hope you people have liked and understood. अगर लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thanks for giving time. Have a great day ahead.